हेलो गाइस तो welcome back to my channel Technical Pirie. तो आज के वीडियो शुरू करते हैं। तो आज का जो टॉपिक है how to disable two step verification on WhatsApp. तो मैं भी आपको यहाँ पर बताऊंगा कि अगर आपने आपको WhatsApp पर twostep verification enable करके रखा हुआ है तो आप उसको कैसे कर कर उसको डिसेबल कर सकते हैं, वही मैं आपको आज यहाँ पर बताने वाला हूँ। तो वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप मेरा चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना है। तो आज के वीडियो शुरू करते हैं। तो इसके लिए क्या करना है, पहला जो स्टेप है आपको WhatsApp को ओपन कर लेना है। तो WhatsApp को ओपन करते ही कुछ इस तरह से एक इंटरफेस यहाँ पर ओपन हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर दिया हुआ है एक थ्री डॉट का ऑप्शन, तो आपको थ्री डॉट पर क्लिक करना है। थ्री डॉट पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर मिल जाता है एक सेटिंग्स का ऑप्शन। तो आप देख सकते हैं नीचे पर यहाँ पर दिया हुआ है, तो आपको इसको भी ओपन कर लेना है। इसको ओपन करते ही आपको यहाँ पर एक यहाँ पर सेटिंग जो है ओपन हो जाएगा। तो आपको जाना है अकाउंट पर। अकाउंट पर जाना है। अकाउंट पर जाने के बाद आपको यहाँ पर मिल जाता है बहुत सारा आपको ऑप्शंस। तो आपको क्या करना है, आपको जाना है यहाँ पर, ये हो गया आपका twostep verification. तो आपको इसको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर मिल जाता है एक डिसेबल का ऑप्शन। तो आपको अगर आपको आपका जो whatsapp अकाउंट है, ठीक है, twostep verification आपने इनेबल करके रखा हुआ है, अगर आपको डिसेबल करना है तो आपको डिसेबल पर क्लिक करना है। डिसेबल पर क्लिक करते हैं आपको यहाँ पर पूछा जाएगा कि डिसेबल twostep verification, तो आपको क्या करना है, आपको डिसेबल पर क्लिक कर देना है। तो मैंने यहाँ पर डिसेबल पर क्लिक कर दिया। डिसेबल पर क्लिक करते ही आप देख सकते हैं मेरा जो twostep verification जो यहाँ पर डिसेबल हो गया है। आपको जो WhatsApp है, ठीक है, twostep verification को ऐसे करके आप इसको डिसेबल कर सकते हैं। तो आशा करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर लेना है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching.